नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं वर्ष 2024 का हाल लेकर, यानी वार्षिक राशिफल लेकर। प्रिय दर्शकों, आज हमारी ये चर्चा पूर्ण होने जा रही है। मेष से लेकर धनु राशि पर्यंत इन प्रत्येक लग्न और राशि के जातकों के लिए बृहत रूप से वर्ष 2024 कैसा रहने वाला है, उस पर हमने चर्चा पूर्ण कर ली है। आज हमारी चर्चा मकर, कुंभ और मीन इन तीन लग्न और राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है वर्ष 2024, आज चर्चा हम करने जा रहे हैं। प्रिय दर्शकों, बिना विलंब किए चर्चा प्रारंभ करते हैं। प्रारंभ में बता दूं, यह राशिफल मैं आपको आपके लग्न और राशि के आधार पर बताने जा रहा हूं। अब यदि आपके मन में किसी भी तरह का कोई संशय है, कोई कंफ्यूजन है, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं। वैसे तो उचित यही है कि आप इस राशिफल को अपने लग्न और राशि के आधार पर देखिए, लेकिन अगर आपके मन में संशय है तो परेशान मत होइए, आप अपने चंद्र राशि के आधार पर इस राशिफल को देख लीजिए। चलिए चर्चा प्रारंभ करते हैं। मकर लग्न और राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है वर्ष 2024। प्रिय दर्शकों, मैंने 12 ऐसे पॉइंट नोट किए हैं जिसके इर्द गिर्द घूम रहा है मानव जीवन। कौन-कौन से हैं, आइए जान लेते हैं। पहला है धर्म। बिना धर्म के कुछ भी नहीं है, तो धर्म से ही भाग्य जुड़ा हुआ है। तो धर्म और भाग्य, आपका करियर, आपकी शिक्षा, आपका धन, आपका व्यापार, आपका विवाह, आपकी संतति, आपका पारिवारिक जीवन, आपका प्रेम संबंध, आपका सुख और आपके जीवन काल में रोग इत्यादि की स्थिति कैसी रहने वाली है। अब देखा जाए तो ये पूरे वर्ष में इन बारहों बिंदुओं पर कैसा रहने वाला है ये वर्ष, इस पर हमारी चर्चा अब यहां से प्रारंभ होगी। प्रिय दर्शकों, प्रारंभ में ही बता दूं कि मकर लग्न और राशि के जातकों के लिए वर्ष 2024 अत्यंत श्रेष्ठ है। क्यों है, पहले एक नजर डाल लीजिए।
देखा जाए तो इस समय देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में आपकी राशि से चतुर्थ में गोचर कर रहे हैं। चतुर्थ में देवगुरु बृहस्पति को देखा जाए तो यहाँ बल मिलता है क्योंकि काल पुरुष की कुंडली के हिसाब से यहाँ पर कर्क राशि होती है। फलतः एक तरह से देखा जाए तो अपने उच्च राशि का ये फल दे रहे हैं। वहीं देवगुरु बृहस्पति मई में जब राशि परिवर्तन करेंगे तो आपकी राशि से पंचम में जाएंगे, जो कि इनका अति विशिष्ट कारक भाव होगा। ये भी बहुत अच्छा है। वहीं राहु का तीसरे भाव में होना अत्यंत श्रेष्ठ। साढ़े साती की आखिरी ढैया चल रही है। शनिदेव द्वितीय भाव में आपकी राशि से इस समय चल रहे हैं और आखिरी ढैया ही साढ़े साती की, और वर्ष पर्यंत आपको साढ़े साती की आखिरी ढैया रहेगी। अब देखा जाए तो जब तक देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि से चतुर्थ में है तब, और जब पंचम में जाएंगे तब किन किन मामलों में परिवर्तन होगा, आइए अब इस पर हम चर्चा प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले जानेंगे धर्म और भाग्य के दृष्टिकोण से कैसा रहने वाला है वर्ष 2024। देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति को धर्म का कारक कहा गया है। वो जाकर के आपकी राशि से चतुर्थ में संचरण कर रहे हैं। इस गोचर काल के दौरान परिवार के मध्य पूजा पाठ इत्यादि की विशेष परिवार के सदस्यों की इसमें रुचि बढ़ेगी। आपकी माता की रुचि जो है विशेष रूप से धार्मिक कृत्यों से और ज्यादा जुड़ेगी। परिवार में कुछ मांगलिक कृत्य भी होंगे, धार्मिक कृत्य, पूजा पाठ अनुष्ठान होंगे। हालांकि राहु की दृष्टि नवम पर होने के कारण आपकी बहुत ज्यादा रुचि धर्म में नहीं या धार्मिक कृत्यों में तो नहीं होगी, पर फिर भी घर परिवार में माता पिता जब कुछ अच्छे कार्य करते हैं तो उससे भी बच्चों का, परिवार के बाकी सदस्यों का विकास होता है। तो भाग्य के दृष्टिकोण से यह वर्ष 2024 और धर्म के दृष्टिकोण से भी अत्यंत श्रेष्ठ है। मैं पुनः दोहरा दूं कि आपकी दिलचस्पी, आपकी रुचि धर्म में, पूजा पाठ में बहुत अधिक नहीं होगी, कम ही होगी, पर फिर भी यह वर्ष धार्मिक दृष्टिकोण से इतना तो है ही कि आप पूजा पाठ करेंगे। और अभी अंतिम में जब मैं आपको उपाय बताऊंगा तो आपको तो करना ही होगा, वैसे भी साढ़े साती की आखिरी ढैया चल रही है। अब देखा जाए तो करियर, करियर के दृष्टिकोण से यह वर्ष बहुत बढ़िया है। जब देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि से चतुर्थ में संचरण कर रहे हैं, पंचम में जाएंगे तब भी कर्म के दृष्टिकोण से, करियर के दृष्टिकोण से यह वर्ष अत्यंत श्रेष्ठ है, हर तरह से बढ़िया। आप प्राइवेट सेक्टर में हैं, आप सरकारी नौकरी में हैं, आप छोटा जॉब करते हैं, आप कोई बड़े पद पर हैं, समझ लीजिए यह गोचर, यह वर्ष अत्यंत श्रेष्ठ रहने वाला है। यह वर्ष आपको उपहार देकर के ही जाएगा कार्यक्षेत्र में। अब देखिए, ये बात भूलिए मत कि साढ़े साती की आखिरी ढैया है, तो थोड़ी मानसिक अशांति तो और परेशानी तो होगी ही, लेकिन ऐसी कोई चिंता की बात नहीं होने वाली है, बस थोड़ी मानसिक अशांति रहेगी। तो कार्यक्षेत्र में उतार चढ़ाव रह सकता है, हालांकि इससे आपको न डरने की आवश्यकता है न घबराने की। वहीं देखा जाए तो करियर में जबरदस्त ग्रोथ है, चिंता करने की आवश्यकता नहीं, बस कदम आगे बढ़ाते चले जाइए। राहु जो कि तीसरे में संचरण कर रहे हैं, ये जबरदस्त सहयोग करेंगे आपका और करियर में ग्रोथ भी कराएंगे। बीते दिनों अभी मैंने देव गुरु बृहस्पति और शनि के संबंध के बारे में बताया था, जहां बताया था कि शनि द्वितीय में और चतुर्थ में गुरु अत्यंत श्रेष्ठ है। ये आपकी कुंडली नहीं है, ये गोचर है, लेकिन ये अत्यंत श्रेष्ठ स्थिति मानी जाएगी। शनि की दृष्टि से हो सकता है कई बार घर से दूर रहने की नौबत कार्य क्षेत्र के कारण आए, लेकिन भूमि, भवन, वाहन के सुखों में वृद्धि है, तो ये वर्ष बढ़िया है इस मामले में। बात यदि शिक्षा के दृष्टिकोण से करें तो अभी गुरु आपकी राशि से चतुर्थ में है, पंचम में जाएंगे तो मई के बाद शिक्षा और बेहतर हो जाएगी। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि शिक्षा कहीं बाधित है। हाँ, जो उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे विद्यार्थी हैं उनको जरूर कहना चाहता हूं, विशेष करके वो युवा जो 18-19 वर्ष की लपेटे में हैं या जो 20-21 कॉलेज इत्यादि में अब जा रहे हैं, आपको जरा सचेत रहना है। गलत संगति, गलत आदत की संभावना, गलत संगति की संभावना है, तो आपको जरा सचेत रहना है। बाकी रिसर्च इत्यादि के फील्ड के विद्यार्थी हैं, प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी हैं, आपके लिए बहुत बढ़िया है ये वर्ष। तो थोड़ा सा बीच वाले जो विद्यार्थी हैं, जो अभी अभी एडल्ट हो रहे हैं, वो जरा सावधानी बरतें, उनके लिए जरूरी है सावधानी बरतना, बाकी और कोई दिक्कत नहीं है। धन के दृष्टिकोण से कहना ही नहीं, द्वितीय भाव में शनिदेव का स्वगृही होकर के रहना, वहीं राहु की दृष्टि पड़ रही है लाभ पर, राहु की दृष्टि भाग्य पर भी है। कुल मिलाकर के देखें तो धन के दृष्टिकोण से दिक्कत नहीं, मई के बाद धन और बेहतर ढंग से आने लगेगा। तो धन के मामले में आपको कुछ सोचने की जरूरत नहीं, धनागमन की संभावना बहुत जबरदस्त है, कोई दिक्कत नहीं। रही बात धन आएगा कहाँ से, तो नौकरी पेशा लोगों के लिए तो नौकरी से आ जाएगा, और व्यापारियों की बात करूं तो आपके व्यापार में भी कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। राहु की दृष्टि पड़ने के कारण थोड़ी परेशानी तब होगी जब आप पार्टनरशिप में व्यापार करते हो। तो वैसे भी कहा मैं मकर के लिए पार्टनरशिप की बात कभी कहा किया करता हूं, लेकिन अगर आपका व्यापार पार्टनरशिप में ही है तब क्या, तो थोड़ी सावधानी बरतिएगा, क्योंकि अगर पार्टनरशिप में आप काम करते हैं तो मतभेद की संभावना बढ़ेगी। तो जो लोग पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं उन्हें सावधान कर देना चाहता हूं, थोड़ी परेशानी आपको हो सकती है। बाकी वैसे देखा जाए तो आप बड़े प्रेम से व्यापार करिए, चिंता की कोई आवश्यकता नहीं, व्यापार बढ़िया चलेगा। स्वदेश में कर रहे हैं तो, विदेश से जुड़ करके कर रहे हैं तो, अपने व्यापार का विस्तार जैसे भी आप करना चाहें करिए, व्यापार के दृष्टिकोण से यह वर्ष बढ़िया है आपके लिए। अब बारी आती है विवाह और संतान की। देखिए, इस समय देवगुरु बृहस्पति जो कि मुख्य इसके कारक ग्रह हैं, आपकी राशि से चतुर्थ में चल रहे हैं। फलतः विवाह और संतान के दृष्टिकोण से मई तक तो फिलहाल कोई योग नहीं है। जिनको नहीं है मैं उनकी बात कर रहा हूं। जैसे ही देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि से पंचम में मई में जाएंगे, आपकी कुंडली में विवाह और संतान दोनों के योग बन जाएंगे। फिर आपके लिए ये योग होगा और विवाह की भी स्थिति बनेगी और संतति नहीं है तो संतान सुख भी आपको प्राप्त होगा। जो विवाहित हैं उनको थोड़ा ध्यान रखना होगा, दाम्पत्य जीवन में मतभेद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, जीवन साथी से मतभेद हो जाए, जीवन साथी के स्वास्थ्य में परेशानी हो जाए, जोड़ों के दर्द से उनको परेशानी हो, तो इस बात का ख्याल रख लीजिएगा। बाकी अगर देखा जाए तो संतान पक्ष के दृष्टिकोण से देखें तो जिनको संततियां हैं पहले से ही, मैंने माता पिता की यदि बात करें, पेरेंट्स की बात करें, तो आपको कोई दिक्कत नहीं, संतति को लेकर के आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। जिनका विवाह नहीं हुआ, जिनकी संततियां नहीं हैं यानी अभी, तो वो मई के बाद फिर प्रयास शुरू करें, तुरंत सफलता मिलेगी। बारी आती है पारिवारिक जीवन की, तो चतुर्थ में देवगुरु हैं। शनि की दृष्टि से दृष्ट होने से थोड़ी बहुत जो परेशानी शनि के चलते उत्पन्न हो सकती थी, माता के स्वास्थ्य इत्यादि में परेशानी, वो माता गुरु चूंकि चतुर्थ में है तो माता के द्वारा धार्मिक कृत्य कराते रहेंगे, इससे आपका तो विकास होगा ही, उनका भी स्वास्थ्य इत्यादि ठीक रहेगा। तो ऐसे कोई विशेष तो परेशानी नहीं है। फिर भी ये कहूंगा कि माता के स्वास्थ्य का जरा ख्याल रख लीजिएगा। बाकी पारिवारिक सुख में ऐसी कोई परेशानी नहीं, कुटुंब का सुख, परिवार का सुख आपको भरपूर मिलने वाला है। प्रेम संबंध के मामले में भी यह गोचर कोई समस्या लेकर के नहीं आ रहा है, यानी प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी देखें तो आपके लिए बढ़िया है। गुरु का राशि की राशि परिवर्तन के बाद भी आपके प्रेम संबंध में कोई विशेष परेशानी नहीं आने वाली है। यानी कुल मिलाकर के देखें तो मकर लग्न और राशि के जातकों के लिए मैं पुनः कहूंगा चांदी ही चांदी है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। बात यदि आपके सुख की करें तो चतुर्थ भाव की स्थिति में पहले ही कहा हूं, भूमि, भवन, वाहन, हर तरह का सुख है। घर से अगर दूर भी जाना पड़ रहा है कार्यक्षेत्र को लेकर के तो बड़े प्रेम से जाइए, बिना चिंता के जाइए, कहीं कोई टेंशन नहीं। आप कार्यक्षेत्र में आगे बढ़िए, कोई परेशानी नहीं होने वाली है। और बात यदि आपके स्वास्थ्य की करें तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी यह गोचर किसी तरह की कोई विशेष परेशानी लेकर के नहीं आ रहा। कुछ ध्यान आपको अगर रखना है तो माता के स्वास्थ्य का रख लीजिएगा, और थोड़ा ध्यान और रखना चाहते हैं तो जीवन साथी के भी स्वास्थ्य का ख्याल रख लीजिएगा। बाकी वैसे स्वास्थ्य में आपकी कोई परेशानी नहीं है। हाँ देखिए, जैसा मैंने कहा यह वर्ष बहुत अच्छा है, हर तरह से अच्छा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ रही। परंतु आपको अपनी संगति, अपनी आदतों का विशेष ख्याल रखना होगा। गलत आदत, गलत संगति से जरा बचकर के रहिएगा, नहीं तो मुसीबत में पड़ेंगे। गलत आदत और गलत संगति में नहीं पड़े तो फिर काहे की चिंता, फिर तो इस वर्ष का आप आनंद उठाइए, चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं। साढ़े साती की आखिरी ढैया होने के बावजूद वर्ष 2024 मकर लग्न और राशि के जातकों के लिए जबरदस्त है। उपाय बस वही है, मैंने प्रारंभ में ही कहा था, मैं कहूंगा तो करना ही पड़ेगा आपको, हनुमान जी की आराधना करते रहिएगा, इसमें कोई कमी ना हो। हनुमान जी के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए। शनिवार और मंगलवार को तो आपको जाना ही जाना है, ये तय कर लीजिए कि हनुमान जी के मंदिर में जाना ही जाना है। हनुमान जी के मंदिर में जाते रहिए, हनुमान जी का दर्शन करते रहिए, फिर आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं। हनुमान जी की शरणागति ग्रहण किए रहिएगा, यह वर्ष शांति से निकल जाएगा। कुंभ लग्न और राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है वर्ष 2024? चलिए चर्चा बिना विलंब किए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बता दूं, यह राशिफल मैं आपको आपके लग्न और राशि के आधार पर बता रहा हूं। अगर आपको समझ में आ जाए लग्न और राशि के आधार पर देखना सबसे बढ़िया है, श्रेष्ठ है, वैसे देखिएगा। नहीं समझ में आए तो ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप अपने चंद्र राशि के आधार पर इस राशिफल को देख लीजिएगा। कुंभ लग्न और राशि के जातकों की बात करूं तो साढ़े साती कुंभ राशि को वर्तमान समय में चल रही है और उसकी ये मध्य ढैया है।
सबसे पहले ग्रहों की स्थितियों को बताऊं, उससे पूर्व एक पॉइंट बता दूं। प्रिय दर्शकों, मानव जीवन जिन मुख्य बिंदुओं के इर्द गिर्द घूम रहा है, ऐसे ही बारह बिंदुओं को मैंने नोट किया हुआ है और उसी के आधार पर इस वार्षिक राशिफल को तैयार किया है। वो मुख्य बिंदु कौन-कौन से हैं? तो वो हैं धर्म और भाग्य। ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। वहीं आपका करियर, घर में आपके बच्चे हैं, आप स्वयं विद्यार्थी हैं तो आपकी शिक्षा, आपका धन, आपका व्यापार, आपकी, आपका विवाह, आपकी संतति, आपका पारिवारिक जीवन, तो वहीं आपका प्रेम संबंध, वहीं आपका सुख, वहीं आपके जीवन काल में रोग की स्थिति कैसी रहने वाली। इन कुल मिलाकर के मोटा मोटी देखा जाए तो इन्हीं विषयों के इर्द गिर्द है हमारा जीवन। आइए चर्चा प्रारंभ करते हैं। मैं बता दूं कि कुंभ लग्न और राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति इस समय आपकी राशि से तीसरे में चल रहे हैं, जो कि अत्यंत श्रेष्ठ है। बहुत हद तक आपकी सुरक्षा करेंगे। राशि परिवर्तन करेंगे, मई में देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि से चतुर्थ में आ जाएंगे, ये भी ठीक है। इस समय जो ठीक नहीं है वो है राहु का दूसरे भाव में होना। वैसे केतु को अष्टम में कहा गया है, जो कि आपके लिए आकस्मिक धनदायक है, जो कि बहुत बढ़िया है। राहु का दूसरे भाव में होना कुछ ना कुछ परेशानियों को जन्म दिला देता है। वो कैसा है पहले वो जानिए, इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और पॉइंटों को समझेंगे। देखिए, साढ़े साती की मध्य ढैया के बावजूद शनिदेव आपके लिए शश महापुरुष योग का निर्माण कर रहे हैं। शश महापुरुष योग के निर्माण से आपको फायदा तो जरूर है, लेकिन अगर कहीं आपकी कुंडली में शनि चंद्रमा का संबंध हो तो फिर ये समय मानसिक पीड़ादायी आपके लिए हो जाएगा, मानसिक रूप से परेशान करेगा आपको। अब जरूरी तो नहीं कि हर व्यक्ति कुंभ लग्न और कुंभ राशि का ही हो। जो कुंभ लग्न और कुंभ राशि के नहीं हैं, यानी मान लिया जाए अगर आप मेष लग्न के हैं परंतु आपकी राशि जो है वो कुंभ है, तब तो फिर सीधी सी बात है शश महापुरुषों के बावजूद आपको मानसिक अशांति और परेशानी हो रही होगी। अब जरा इंसान की परिस्थिति को समझिए, जब वो परेशान होता है तो एक ही काम करता है, परेशानियां बांटने लगता है। द्वितीय भाव वाणी का होता है, वहीं द्वितीय भाव कुटुंब का होता है। कुटुंब में लड़ाई झगड़ा मतभेद होने लगना। दूसरे भाव में राहु कहीं ना कहीं कड़वी वाणी उत्पन्न कराते हैं, फलतः फलतः समाज में जो लोग हैं वो आपके विरोधी होने लगते हैं। एक तरह से देखा जाए तो जब आपके बुरे दिन शुरू होते हैं तो क्या होता है, लोग आपके विरोधी हो जाते हैं। और क्यों होते हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं आपका व्यवहार ऐसा हो जाता है कि सामने वाले को चिढ़न हो जाती है, क्रोध आ जाता है, तो लोग आपके शत्रु बन जाते हैं। तो ये एक ऐसा पॉइंट है जिसे आपको अपने ध्यान में रखना है। अब आइए चलते हैं आपके लिए कैसा रहने वाला है ये वर्ष, इसे भली भांति समझ ले। देखिए, इस वर्ष को मैं पहले ही एक मोटे मोटे तौर पर बताऊं तो मैं ये नहीं कहूंगा ये अत्यंत श्रेष्ठ है, परेशानी है, सावधानी तो रखनी ही होगी। धर्म और भाग्य के दृष्टिकोण से जानते हैं कैसा रहने वाला है वर्ष 2024। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि भाग्य भाव पर होने के कारण, धर्म भाव पर होने के कारण वैसे तो ये वर्ष बहुत बढ़िया है आपके लिए। इस तरह से ध्यान से सुनते जाइएगा, समझते जाइएगा, अंत में हम निष्कर्ष पर पहुंचेंगे। तो देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि धर्म और भाग्य पर होने के कारण मई महीने तक जो कि स्थिति है ऐसी, ये तो अत्यंत श्रेष्ठ है।
लेकिन द्वितीय भाव में राहु के होने के चलते कई बार गलत आदत, गलत खान पान, गलत संगति की संभावना। तो सवाल ये उठता है कि गलत खान पान करने वाले क्या धार्मिक नहीं हो सकते? क्या उनको भाग्य का साथ नहीं मिलेगा? जवाब है बिल्कुल मिलेगा, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं। आप गलत खान पान कर रहे हो, इससे आपके भाग्य पर कोई विशेष असर अभी के लिए तो नहीं पड़ेगा, लेकिन हाँ, हमारे कृत्यों से ही हमारे भाग्य का निर्माण होता है। हमारे द्वारा कृत्य, हम धर्म शब्द का जो मैं इस्तेमाल किया करता हूँ, मैं हमेशा कहा करता हूँ कि धर्म का अर्थ हमेशा पूजा करना नहीं है, धर्म का अर्थ होता है सदाचरण करना। तो अगर आपके आचरण खराब होंगे तो उसका दुष्प्रभाव पड़ेगा आपके भाग्य पर, तो भाग्य की कमी कहीं ना कहीं कमी तो आएगी जीवन काल में। मई तक तो फिर फिर भी देवगुरु बृहस्पति का आपको सपोर्ट है, जहां भाग्य का सहयोग मिलता रहेगा। इसके बाद कहीं ना कहीं थोड़ी परेशानी रहेगी। साढ़े साती की मध्य ढैया का अपना प्रभाव इस वर्ष पूरी तरह से रहने वाला है। तो पहले ही पॉइंट में मैं तय कर देना चाहता हूं कि अगर आप चाहते हैं कि आपको आपके भाग्य का साथ मिले तो धर्म के मार्ग पर चलते रहिएगा। गलत खान पान, झूठ बोलना, झूठी गवाही देना, किसी को सताना, इससे आपके भाग्य का साथ जो है आपके लिए कमजोर पड़ जाएगा, ध्यान रखिए। बात करते हैं आपके करियर के दृष्टिकोण से। करियर के दृष्टिकोण से अगर देखें तो कर्मभाव का जो आ, की जो स्थिति है उस पर मई के बाद स्थिति और अच्छी होगी। वैसे शनिदेव की दृष्टि, राहु की दृष्टि होने से कार्य क्षेत्र में उठापटक की स्थिति अभी रहने वाली है। मई के बाद इसमें थोड़ी राहत आपको मिल जाएगी। तो करियर के दृष्टिकोण से उतार चढ़ाव है। संभवतः देखा जाए तो आपके साथ राजनीति हो, उच्चाधिकारियों का आपका आपसे नाराज हो जाना। मैं पहले ही कहा हूँ, वाणी के चलते लोग आपसे बुरा मान जाएंगे। कई बार कई लोगों को ऐसा लगेगा आप अहंकार में ही रहते हैं, तो कहीं ना कहीं ये संबंध ठीक नहीं है। दसम भाव पर शनि और राहु की दृष्टि इसे डिस्टर्ब डिस्टर्ब करने वाली है। अच्छी बात यह है कि मई तक ही आपको थोड़ा सावधानी बरतनी है। मई के बाद चीज़ें खुद ब खुद ठीक हो जाएंगी। गुरुदेव इन दोनों ग्रहों की दृष्टियों से जो दुष्प्रभाव उत्पन्न हो रहा है उससे आपको बचाने का काम करेंगे। यहाँ एक पॉइंट और भी होता है कि अगर कहीं आपकी जन्म कुंडली में ऐसा कोई बहुत बुरा दौर नहीं चल रहा है, सब कुछ बाकी ठीक ही है, एक साढ़े साती की, की ही बात है, तो फिर ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं। लेकिन हाँ, सचेत तो रहना ही होगा। यह गोचर इस क्षेत्र से परेशानी देगा, कार्य क्षेत्र में उठापटक रहने वाला है। आप सरकारी नौकरी से जुड़े हैं, प्राइवेट सेक्टर, दोनों ही जगहों पर राजनीति होने वाली है, परेशानी होगी। बेहतर करने के बावजूद जो क्रेडिट, जो यश, मान सम्मान आपको मिलना चाहिए उसमें कमी रहेगी, वो प्राप्त होता दिखाई नहीं पड़ रहा है। बात आपके शिक्षा के दृष्टिकोण से करें, अगर आप विद्यार्थी हैं, शिक्षा के दृष्टिकोण से यह गोचर खराब नहीं है। शिक्षा की स्थिति आपके लिए ठीक है। अगर आप मेहनत करें तो देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि नवम पर पड़ रही है, उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा है। छोटे विद्यार्थियों के लिए भी कोई ज़्यादा चिंता की बात नहीं। जो सबसे छोटे विद्यार्थी हैं, जो लगभग लगभग तीन चार पाँच साल की उम्र वाले हैं, वो थोड़ा जिद्दी और चिड़चिड़ापन कर रहे होंगे तो उनको थोड़ी दिक्कत होगी। लेकिन एक सात आठ लगभग लगभग दसवीं पास के जो बच्चे हैं ऊपर, उसके ऊपर जितने भी बच्चे हैं उनकी शिक्षा के लिए समय कतई खराब नहीं है। तो शिक्षा के मामले में ठीक है। जो बहुत छोटे बच्चे हैं वो बहुत जिद करेंगे, बदमाशी करेंगे, पढ़ना पढ़ने से बचेंगे, तो उनको लेकर के टेंशन होगा। धन के दृष्टिकोण से यह गोचर टेंशन लेकर के आ रहा है। संभवतः आपका धन इधर उधर गलत कार्यों में, मैं वही तब से समझाना चाह रहा हूं आपको कि धार्मिक कृत्यों पर जाए, सही सन्मार्ग पर आप चलते रहिए ताकि आपका धन गलत दिशा, गलत कार्य, गलत राह पर न जाए। ऐसा न, अगर आप नहीं कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि बहुत बड़ा काम आप कर लेंगे। तो यही इतना आपको ध्यान रख लेना है। अब आगे बढ़िए, अगर बात आपके व्यापार की करें तो व्यापारिक दृष्टिकोण से भी यह गोचर कोई बहुत चिंता उत्पन्न नहीं करा रहा है। ठीक है कि जब काम एकदम से अपर लेवल पर नहीं जा पाएगा, up and down up and down ही रहेगा, लेकिन इतना खराब भी नहीं होगा। गुरु की दृष्टि सप्तम पर होने के चलते आपका व्यापार चलेगा, व्यापार में काम भी अच्छा होगा, पार्टनर के साथ भी अगर आप काम कर रहे हैं तो काम चलने वाला है। ये सारी चीजें आपको सपोर्ट कर रही हैं। गौर करिएगा, आप मानसिक रूप से अशांत क्यों होंगे? मानसिक रूप से अशांत इंसान होता क्यों है? समझिए इस बात को। संभव है जीवन साथी से कलह हो जाए, संभव है पार्टनर से मतभेद हो जाए, संभव है बेहतर करने के बावजूद व्यापार में वो रिजल्ट ना आए जो आपको मिलना चाहिए, तो इंसान परेशान होता है। तो कहीं ना कहीं इन चीजों से परेशानी तो है, लेकिन इसके बावजूद धन का आगमन होते रहेगा। यानी एक तरह से रास्ते बंद नहीं हो रहे हैं, अप एंड डाउन है, ऐसा नहीं है कि एकदम बंद हो जाएगा। तो इसी को थोड़ा संभाल लीजिएगा। बाकी अगर आपके विवाह और संतान की हम चर्चा करें तो इस समय वो चल रहा है। सप्तम पर शनि की दृष्टि, देवगुरु की दृष्टि का होना विवाह के दृष्टिकोण से बहुत बढ़िया। मई तक ये प्रबल योग है। और संतान, क्योंकि नवम भाव पांचवें से पांचवा, नवम भाव भी संतान को प्रदर्शित करता है, तो विवाह और संतति के दृष्टिकोण से ये समय चल रहा है। अब शनि की दृष्टि सप्तम पर होने से संभवतः दिक्कतें आएंगी, इतनी आसानी से विवाह की बात नहीं बनने वाली है, पर फिर भी विवाह की चर्चा हो सकती है। विवाह के योग्य अगर आप हैं तो बात बननी चाहिए। मई तक अभी प्रबल योग है, मई तक, इसके बाद नहीं है। जैसे ही देवगुरु बृहस्पति चतुर्थ में आएंगे, विवाह और संतान वाला कॉलम जो है ये रिक्त होगा। अब बारी आती है कि जिनको पहले से विवाह जिनका है, जिनकी संततियां हैं, अब देखिए वही थोड़ा सा दिक्कत दिखाई पड़ रहा है। संतान को लेकर के तो कोई चिंता नहीं है, लेकिन विवाह में थोड़ा सा परेशानी, दाम्पत्य जीवन में मतभेद की स्थिति शनिदेव की दृष्टि के कारण उत्पन्न होगा। आपकी वाणी में कड़वाहट, ये जीवन साथी का, ये देखिए अगर सप्तम है तो ये जीवन साथी का अष्टम मृत्यु भाव है, वहां पर राहु बैठ करके जीवन साथी के स्वास्थ्य में परेशानी खड़ा करेंगे, तो थोड़ा सा ध्यान तो आपको रखना ही पड़ेगा, ये दिक्कत का विषय बन सकता है। तो जीवन साथी के साथ, हाँ, गुरु की दृष्टि होने से ऐसा कुछ बिगड़ने वाला नहीं है, बस यही है कि मतभेद और परेशानी रहेगी। अब बारी आती है आपके पारिवारिक जीवन की। तो पारिवारिक जीवन में चतुर्थ को भी देखिए, द्वितीय को भी देखिए, सप्तम को भी देखिए, तो देवगुरु बृहस्पति मई के बाद जैसे ही आ जाते हैं पारिवारिक जीवन सुखद रहेगा। कुटुंब के मध्य कलह का वातावरण दिखाई पड़ रहा है, पैतृक संपत्ति को लेकर के विवाद इत्यादि भी संभव है। अब अच्छी बात यह है कि गुरु की दृष्टि भाग्य भाव पर होने से अगर कोई भी किसी तरह का कोई विवाद होता है तो आपका उसमें कुछ अहित नहीं होने वाला, यानी किसी भी प्रकार के विवाद से आपको चिंतित होने की जरूरत नहीं है, आप निश्चिंत होकर के रहिए। और बात अगर आपके प्रेम संबंध की करें तो प्रेम संबंध में भी कोई परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही, प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से ठीक है, सुख के दृष्टिकोण से ठीक है, कोई परेशानी वैसी नहीं है। और रोग के दृष्टिकोण से देखें तो बस खान पान, अगर इस पर नियंत्रण नहीं देख रखा तब आप रोग का शिकार हो जाएंगे, तो खान पान पर नियंत्रण रखिए। हम सीधे निष्कर्ष की ओर चलते हैं। क्या है ये जो पूरा विवेचन हुआ, इस विवेचन का निष्कर्ष क्या निकल करके आया? नब्बे प्रतिशत। देखिए नब्बे प्रतिशत अगर मैं कहूं तो ये वर्ष ठीक है, जो दस परसेंट खराब है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, मैंने अगर नब्बे प्रतिशत ही अच्छा का, अच्छा कहना था, दस ही प्रतिशत खराब कहना था, तब तो मुझे ये कहना चाहिए था कि ये पूरा वर्ष बहुत अच्छा है, जबकि मैंने ऐसा नहीं कहा। जब मैं ये कह रहा हूं कि नब्बे प्रतिशत ये वर्ष ठीक है, दस प्रतिशत खराब है, तो दस प्रतिशत तो आम सबका खराब होता है। असल में जो दस प्रतिशत खराब हो रहा है, ये दस प्रतिशत आपके नब्बे प्रतिशत पर भारी पड़ने वाला है। मैं फिर दोहरा दूं, एक सरल सा तर्क है, दूसरे भाव का राहु जातक को गलत संगति और गलत आदत में डाल देता है। जिस मुंह से पान खाते हैं इसी मुंह के कारण पनही खाना पड़ता है, एक कहावत है। यानी कहने का तात्पर्य, गलत आदत जब इंसान के जीवन में प्रवेश कहीं से भी करे, जबकि ऑलरेडी आपके जीवन काल में साढ़े साती की मध्य ढैया है, जो आपको मुसीबत में डालने का, देखिए एक पॉइंट याद रखिएगा, ग्रह कभी आपका कुछ नहीं बिगाड़ते। ग्रह आपके मन में विचार उत्पन्न कराते हैं कि आप गलत मार्ग पर चलो, और जैसे ही आप गलत मार्ग पर चलते हैं आप खुद ही अपनी परेशानी का कारण बन जाते हैं। तो ऐसे देखा जाए तो साढ़े साती से भी कोई विशेष नुकसान नहीं है। देवगुरु अकेले आपकी राशि से तीसरे रह करके फिर चतुर्थ में आकर के भी संभाल लेंगे। बस आपको गुरु का साथ देना है, और वो कैसे होगा? गलत संगति और आदत से बच करके। और इस सबको ठीक करने के लिए करना क्या होगा? कुछ नहीं, बस हनुमान जी की शरण पकड़े रहिए, हनुमान जी की आराधना करिए, राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करिए, भगवान श्री राम से प्रार्थना करिए कि वो किसी भी तरह की आदतों से, गलत संगति से हमें बचाएं। तो राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करिए, हनुमान जी की आराधना करिए, सुंदरकांड का पाठ करिए, हनुमान चालीसा का पाठ करिए, हो गया, बच गया, आप कोई टेंशन नहीं। शनिवार के दिन पीपल वृक्ष की जड़ को जल से सींचते रहिए और कोई विशेष उपाय करने की जरूरत नहीं है, बस इतने से काम बन जाएगा। तो इतना करिए और बाकी मैंने बता दिया है, वर्ष शांति से निकलेगा, बढ़िया निकल जाएगा। मीन लग्न और राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है वर्ष 2024, आइए इस विषय को बृहत रूप से समझ लेते हैं।
प्रिय दर्शकों, सबसे पहले तो बता दूं, यदि आप मीन लग्न और राशि के हैं तो मैं बार बार लग्न और राशि शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, इसे आप समझ गए होंगे। आपको यह राशिफल आपको अपने लग्न और राशि दोनों के आधार पर देखना है। परंतु यदि आप मेरे नए दर्शक हैं और आपको ये नहीं पता कि लग्न और राशि के आधार पर कैसे देखना, और यदि आपके मन में कहीं तनिक भी संशय है, कई बार आप ये कहते हैं कि दोनों कैसे एक साथ हो सकता है, तो आप चिंता छोड़िए और केवल और केवल चंद्र राशि के आधार पर देख लीजिए। और अगर आपको समझ में आता है तो सर्वश्रेष्ठ यही है कि लग्न और राशि दोनों के आधार पर ही इस राशिफल को समझा जाए। प्रिय दर्शकों, सबसे पहले बता दूं, मानव जीवन कुछ मुख्य बिंदुओं के इर्द गिर्द ही घूमता है। मैंने ऐसे ही बारह मुख्य बिंदुओं को नोट करके और उसी के आधार पर इस वार्षिक राशिफल को तैयार किया है। और वो मुख्य बिंदु कौन-कौन हैं, तो वो है आपका भाग्य, आपका धर्म, वहीं आपका करियर, शिक्षा, धन, व्यापार, विवाह, संतति, पारिवारिक जीवन, प्रेम संबंध, सुख और रोग। इन्हीं बिंदुओं को मद्देनजर रखते हुए मैंने इस राशिफल को तैयार किया है। प्रारंभ में ही बता देना चाहता हूं, यह वर्ष थोड़ी चिंता ही लेकर के आ रहा है, अत्यंत श्रेष्ठ नहीं कहा जा सकता। वर्ष पर्यंत साढ़े साती है, आपको साढ़े साती की प्रथम ढैया रहेगी। राहु का आपकी राशि पर होना, देवगुरु बृहस्पति ही ऐसे ग्रह हैं जो आपको हर तरह से सुरक्षा देने का काम कर रहे हैं, करेंगे। परंतु जब तक वो शनिदेव की दृष्टि से दृष्ट हैं, और वो भी विशेष करके द्वितीय भाव में, जब तक कि वो राशि परिवर्तन नहीं कर जाते, यानी मई तक, तब तक चिंता थोड़ी ज्यादा है। जब देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन कर जाएंगे, द्वितीय भाव से में, तृतीय भाव में चले जाएंगे, शनि की दृष्टि से अलग हो जाएंगे, तब जाकर के कहीं सुरक्षा तय होगी। राहु का आपके राशि पर होना, सप्तम में केतु का होना, ये दाम्पत्य जीवन में कलह मतभेद की स्थिति को उत्पन्न करा देता है। चलिए चर्चा हम आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं धर्म और भाग्य के दृष्टिकोण से कैसा रहने वाला है ये वर्ष। कहीं ना कहीं देखा जाए तो राहु की दृष्टि धर्म भाव पर होने के कारण धर्म में कोई विशेष रुचि नहीं बढ़ने देंगे राहु। और चूंकि जानते हैं आप क्यों, क्योंकि साढ़े साती चल रही है, द्वितीय भाव पर, द्वितीय भावगत गुरु पर शनि की दृष्टि से कहीं ना कहीं धन संचयन को लेकर के, धन को लेकर के परेशानी रहने वाली है। जब साढ़े साती की प्रथम ढैया होती है, साढ़े साती कैसे होती है, साढ़े सात साल में ढाई साल, ढाई साल, ढाई साल, तो वो जो पहला ढाई साल होता है जो आपको चल रहा है, वो असल में अत्यधिक व्यय करता है। तो व्यय के कारण इंसान बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। और ऐसी अवस्था में शनिदेव की तीसरी दृष्टि द्वितीय भाव पर पड़ती है, जो संचित धन का है, और संचित धन का वो नाश करने लगते हैं। तो जब संचित धन इंसान के जीवन में उसकी, उसका हिम्मत जो है, धनवान न बलवान लोके, तो उसका, उसकी जो हिम्मत है वो धन है। संचित धन जब नाश होने लगे, बेवजह की चीजों में जाने लगे, तो इंसान बहुत परेशान हो जाता है। इस समय क्या चल रहा है, देवगुरु बृहस्पति धन के कारक हैं, वो आपके राशिपति लग्नपति बनकर के द्वितीय में गोचर कर रहे हैं और शनि की दृष्टि से दृष्ट, फलतः संचित धन का नाश, और ये आपको मानसिक रूप से बहुत परेशान करेगा। फलतः कहीं ना कहीं मैं कह सकता हूं कि बहुत अधिक धार्मिक दृष्टिकोण से आपका मन धर्म में, धार्मिक कृत्यों में लगेगा, ये सोचना तो थोड़ा मुश्किल ही मुझे दिखाई पड़ रहा है।
कब तक? मई तक। मई के बाद स्थिति बहुत हद तक बदल जाएगी। अब जब धर्म से विमुख होंगे तो कहीं ना कहीं भाग्य का साथ भी कम ही मिल पाएगा। तो ये भी मान करके चलिए कि मई तक भाग्य का साथ भी कम ही मिलने वाला है। परंतु देवगुरु बृहस्पति द्वितीय में बैठ करके अष्टम को जरूर देख रहे हैं और अष्टम भाव साधनाओं का है, गुप्त साधनाओं का है। तो अगर आप साधक हैं, दो कैटेगरी के लोग हैं, एक हैं आम मानव जीवन जो जूझ रहा है और एक जूझ जरूर रहा है पर भगवान की शरणागति ग्रहण किए हुए है। तो अगर आप उसमें से हैं, साधना में रत हैं, साधना में लगे हुए हैं, तब चिंता की आवश्यकता नहीं, तब देवगुरु आपको सुरक्षा अवश्य प्रदान करेंगे। बात आती है आपके करियर की। करियर में मुझे सब कुछ ठीक दिखाई पड़ता है। देवगुरु तृतीय में आते हैं तब भी और गुरु द्वितीय में है तब भी उनकी नौवीं दृष्टि कर्म भाव पर है। उठा पटक लगी रहेगी, स्थिर नहीं हो पाएंगे, क्योंकि जब स्थिर ही हो जाएंगे तो फिर मानसिक परेशानी क्यों रहेगी। तो उठा पटक लगातार लगा रहेगा। उसके पीछे रीजन भी है। यहाँ लग्नगत राहु को भी देखें तो ये कहीं ना कहीं आपको उद्विग्न किए रहेंगे, मानसिक रूप से अशांत और परेशान किए रहेंगे। वाणी की कड़वाहट, आप सत्य बोल देंगे, ये बुरा नहीं है। कमाल देखिए कि मैं ये तक नहीं कह सकता आप ऐसा मत करिए, आप ऐसा ही करिए, क्योंकि सत्य नहीं बोलेंगे तो और क्या बोलेंगे। तो आप सत्य बोल देंगे और आपका सत्य चुभेगा लोगों को, तो फिर आपके उच्चाधिकारी हों, आपके साथ के अधिकारी हों, वो कहीं ना कहीं संबंध तो उनसे बिगड़ेगा ही बिगड़ेगा। तो ये पहला पॉइंट तो ये हो गया। हालांकि कार्य क्षेत्र में अगर आप सरकारी नौकरी में तो काम चलता रहेगा, घबराने की कोई बात नहीं है। प्राइवेट सेक्टर से जुड़े हैं तो उठापटक रहेगी। शिक्षा बढ़िया, शिक्षा में मुझे कोई विशेष चिंता नहीं दिखाई पड़ रही है। आप छोटे दर्जे के विद्यार्थी हैं, छोटे क्लास के विद्यार्थी हैं, वो बड़े क्लास के विद्यार्थी हैं, वो शिक्षा के दृष्टिकोण से ठीक है। आप रिसर्च के फील्ड के विद्यार्थी हैं तो ठीक है, और किसी प्रतियोगी परीक्षा इत्यादि की तैयारी कर रहे हैं तब भी मैं शिक्षा के दृष्टिकोण से इस वर्ष को ठीक ठीक कहूंगा। बहुत बेस्ट नहीं तो खराब भी नहीं, इतना कि मध्यम। धन के मामले में चिंता रहेगी मई तक, मई के बाद ये चिंता खत्म हो जाएगी या कम हो जाएगी। अब साढ़े सात ही है तो तो रहेगी रहेगी। 25 के मार्च तक शनिदेव आपकी राशि से बारहवें में है तो व्यय तो कराते रहेंगे, तो धन को लेकर के चिंतित रहने वाले हैं आप, धन संचित न होने के चलते परेशान रहने वाले हैं। वहीं व्यापार की यदि बात करूं तो व्यापार में भी उठापटक की स्थिति रहने वाली है। जब मई में देवगुरु राशि परिवर्तन करेंगे, उनकी दृष्टि पड़ेगी सप्तम पर, तब जाकर के व्यापार में थोड़ी सी स्थिरता आएगी। तब तक आपका व्यापार यानी डोलता, मझधार में डोलता नाव ऐसा ही रहने वाला है। तो व्यापार को लेकर के चिंता रहने वाली है। विवाह और संतान के दृष्टिकोण से देखें तो संतान पक्ष को लेकर के थोड़ी चिंता तो है। संतान पर राहु की दृष्टि होने के कारण संतति का भटकना, गलत दिशा में जाना, परेशानी रहेगी। विद्यार्थियों के लिए भी यही परेशानी है और संतति को लेकर को लेकर के भी ये परेशानी आएगी। परंतु जैसे ही देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन करेंगे, संतान और विवाह, अभी आपके लिए विवाह और संतान जिनको नहीं है उनके लिए मई तक फिलहाल कोई योग नहीं है। जैसे ही देवगुरु राशि परिवर्तन करके यहां आएंगे, उनकी दृष्टि पड़ेगी सप्तम पर, नवम पर, नवम पांचवें से पांचवा होता है, फलतः विवाह की संभावना और संतति की संभावना दोनों बनेगी। जो वैवाहिक जीवन में है उनके लिए थोड़ी परेशानी है, जीवन साथी के स्वास्थ्य में परेशानी, जीवन साथी से कलह मतभेद की स्थिति उत्पन्न होती रहेगी, तो आपको बहुत सचेत और सावधान रहना है। और जैसा मैंने कहा, जिनको संतति नहीं है उनको मई के बाद ही जाकर के प्रयत्न करना है, तब जाकर के आपको सफलता मिलेगी। अब बारी आ जाती है पारिवारिक जीवन की। तो पारिवारिक जीवन की बात करूं तो पारिवारिक जीवन में कोई ऐसा विशेष परेशानी तो नहीं दिखाई पड़ता। यानी जो परेशानी मुझे दिखाई पड़ रही है वो असल में आपके धन की चिंता को ही लेकर के दिखाई पड़ रही, कुछ परेशानी कार्यक्षेत्र को लेकर के दिखाई पड़ रही है, लेकिन वैसे परिवार के मध्य, कुटुंब के मध्य कोई विशेष परेशानी नहीं। दूसरा भाव कुटुंब का है। हाँ, अगर आपकी पैतृक संपत्ति है जिसको लेकर के पहले से ही विवाद है तो वो विवाद थमेगा नहीं, बल्कि वो विवाद बढ़ेगा। अलग बात है कि साढ़े साती के बारे में आपने सुना होगा, जाते हुए आपको दे जाती, तो वो यही है, पहले से ही जूझते जूझते अंत में रिजल्ट करा देते हैं शनिदेव। तो पैतृक संपत्ति को लेकर के कुटुंब के मध्य विवाद होगा। मैं इस परिवार की बात कर रहा हूं जहां आपके माता पिता, पत्नी इत्यादि आप गिनती के कुछ सदस्य जो आजकल रह रहे हैं, तो यहां पर ठीक है, यहां कोई ज्यादा चिंता की आवश्यकता नहीं है। प्रेम संबंध के मामले में भी थोड़ी उहापोह परेशानी दिखाई पड़ रही है। राहु की दृष्टि के कारण मतभेद, तो प्रेम संबंध में किसी तीसरे की वजह से गलतफहमी की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। प्रेम संबंध में सावधानी की आवश्यकता बहुत ज्यादा पड़ेगी। प्रेम संबंध के मामले में बहुत श्रेष्ठ नहीं कहूंगा इस वर्ष को, ये परेशानी रहेगी। देवगुरु बृहस्पति के राशि परिवर्तन के बाद भी प्रेम संबंध वाला मसला बहुत ज्यादा सुधरने वाला नहीं है। आप चाहें कि प्रेम संबंध को वैवाहिक संबंध में तब्दील कर दें तो बात नहीं बनेगी अभी, उसके लिए समय उचित नहीं है। और बात आपके सुख और रोग की करें तो सुख के दृष्टिकोण से साधारणतया मैं ठीक कहूंगा, कोई ज्यादा नहीं है अच्छा खराब। अब चूंकि आप मानसिक रूप से बहुत परेशान रहेंगे, धन के दृष्टिकोण से परेशान रहेंगे, तो बहुत अच्छा भी कहां हो पाएगा। सुख तो तब आता है जब हर तरह से परिपूर्ण हो। हाँ, अगर आप संतोषम परमम धनम वाले व्यक्ति हैं, जितना है वही अपने राम का, ये वाला अगर सूत्र अपनाते हैं तो फिर विश्वास मानिए सुख के दृष्टिकोण से यह वर्ष शांतिपूर्वक निकलेगा, घबराने की आवश्यकता नहीं। याद रखिए, जो धन आपके पास नहीं बचा वो आपका था ही नहीं, जो आप बचा पाए वो आपका है, ठीक है, और जो आप अब इस्तेमाल कर लिए, बचा पाए नहीं, जो इस्तेमाल कर लिए वही आपका धन है, और जो आप बचा ही नहीं पाए, चला गया, उस धन के लिए अगर दुखी है तो उसको दिमाग से निकालिए, फिर ये वर्ष आपका बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं। रोग के मामले में अगर देखा जाए तो स्वास्थ्य का ख्याल आपको रखना होगा। चोट चपेट एक्सीडेंट की घटना दिखाई पड़ रही है तो उसका ख्याल रखिए। जीवन साथी के भी स्वास्थ्य का ख्याल रखिए।
आप अपने स्वास्थ्य का ख्याल विशेष रूप से रखिएगा, खान पान पर नियंत्रण रखिएगा, पिता के स्वास्थ्य का भी ख्याल, तो पिता के स्वास्थ्य का, जीवन साथी के स्वास्थ्य का और अपने चोट चपेट की कोई घटना न हो, इस सब चीज़ों का ख्याल रखिएगा। तो स्वास्थ्य का ख्याल आपको रखना है, कोई दीर्घकालिक रोग इत्यादि न हो, इस बात का विशेष रूप से ख्याल रखिए। अब मैं निचोड़ अगर एक बार में बताऊं तो देखिए मैं इतना ही कहूंगा, यह वर्ष शांतिपूर्वक निकालने की कोशिश करिए। थोड़ी चिंता थोड़ी परेशानी रहेगी, हनुमान जी की आराधना निरंतर करते रहिएगा। वर्ष पर्यंत भगवान श्री हरि विष्णु की आराधना करिए, तुलसी पत्र उन पर गुरुवार के दिन अर्पित करिए, गुरुवार के दिन केसर का तिलक लगाइए और पीपल वृक्ष की जड़ को जल से सींचिए, हनुमान जी के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए। विष्णु सहस्रनाम का पाठ या श्रवण अथवा राम रक्षा स्तोत्र का पाठ या श्रवण करिए, इससे आपको जरूर राहत मिल जाएगी। प्रिय दर्शकों, इस प्रकार से हमारी चर्चा पूर्ण हुई। हमने मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत, या यूं कहिए कि लग्न और राशि के जातकों के लिए वर्ष 2024 कैसा रहने वाला है, इस विषय पर चर्चा की। अब आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।